नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने first in India YouTube channel पर। वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि भारत के पहले सेना अध्यक्ष कौन थे। भारत के पहले सेना अध्यक्ष जनरल महाराज श्री राजेंद्र जडेजा डीएसओ थे। इनका जन्म 15 जून 1899 को हुआ था। जनरल महाराज श्री राजेंद्र जडेजा भारत के पहले सेना अध्यक्ष थे और दूसरे भारतीय Field Marshal K.M. Cariappa के बाद भारतीय थल सेना के Commander-in-chief बने। भारत के थल सेना अध्यक्ष। थल सेना अध्यक्ष एक पेशेवर प्रमुख कमांडर और आमतौर पर भारतीय सेना का सर्वोच्च रैंक वाला सैन्य अधिकारी होता है। भारतीय सेना में भारत के एक थल सेना अध्यक्ष COAS के नाम संक्षिप्त किया गया है और हमेशा एक पूर्ण जनरल द्वारा आयोजित किया जाता है। वर्तमान COAS general Manoj Mukund Naravane हैं, जिन्होंने 31 दिसंबर 2019 को पदभार संभाला था। सेना अध्यक्ष का कार्यालय। स्वतंत्रता के समय सेना के प्रमुख को Commander-in-chief भारतीय सेना नामित किया गया था। 21 जून 1948 को सेना अध्यक्ष का शीर्षक जोड़ा गया। थल सेना अध्यक्ष का कार्यालय the commanders in chief in change के माध्यम से बनाया गया था। 1955 में भारतीय संसद का पदनाम अधिनियम इसने Commander-in-chief सेना के पूर्ववर्ती कार्यालय को बदल दिया। यह कार्यालय नई दिल्ली के रायसीना हिल्स में केंद्रीय सचिवालय के साउथ ब्लॉक में स्थित है। कार्यालय में नियुक्तियाँ मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ACC द्वारा की जाती है। COAS कार्यालय में या बासठ वर्ष की आयु में जो भी पहले हो, तीन साल की अवधि के बाद सेवानिवृत्ति पर पहुंचता है। राजेंद्र सिंह जडेजा जी के बारे में महत्वपूर्ण जानकारियाँ। जनरल महाराज श्री राजेंद्र सिंह जडेजा डीएसओ को K.S. rajendrasinhji के नाम से भी जाना जाता है। ये भारतीय सेना के पहले सेना अध्यक्ष थे और दूसरे भारतीय Field Marshal K.M. Cariappa के बाद भारतीय सेना के Commander-in-chief बने। Rajendrasinhji का जन्म 15 जून 1899 को गुजरात के काठियावाड़ क्षेत्र के सरोदर में हुआ था। यह परिवार नवनगर राज्य के शासक यदुवंशी राजपूत वंश का था। कैरियर। Rajendrasinhji ने अपने सैन्य करियर की शुरुआत की वह रॉयल मिलिट्री कॉलेज में शामिल हो गए। संजीव ने राजकुमार कॉलेज राजकोट में, फिर मालवर्न कॉलेज में भाग लिया। 1921 में उन्हें भारतीय सेना के लिए अनअटैच्ड लिस्ट में द्वितीय लेफ्टिनेंट के रूप में नियुक्त किया गया। उन्हें तीन साल की battalion the King's Royal Rifle Corps से जुड़े और फिर भारतीय सेना में शामिल हो गए और उन्हें द्वितीय रॉयल लॉन्सर्स में तैनात किया गया। एक राजा के कमीशन वाले भारतीय अधिकारी के रूप में उन्होंने ब्रिटिश भारतीय सेना में विभिन्न रैंकों और कार्यालय में कार्य किया और द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान शानदार काम किया। जनरल राजेंद्र सिंह जी पहले भारतीय बन गए जिन्हें सेवा के लिए 1945-46 में वाशिंगटन डीसी में मिलिट्री अटैच किया गया था। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के विभाजन ने सुरक्षा स्थिति और भारतीय सेना की गतिशीलता दोनों में उथल-पुथल मचाई। इस अवधि के दौरान ब्रिटिश अधिकारियों ने भारतीय सेना में अधिकांश वरिष्ठ रैंक को धीरे-धीरे विघटित किया, जिन्हें भारतीय अधिकारियों के साथ बदल दिया गया। इस महत्वपूर्ण अवधि के दौरान राजेंद्र सिंह जी को कई महत्वपूर्ण जिम्मेदारियों को निभाने के लिए बुलाया गया और उन्हें रैंक में तेजी से पदोन्नति मिली। एक नए मेजर जनरल के रूप में उन्हें अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता के बाद दिल्ली उप क्षेत्र की कमान के लिए नियुक्त किया गया, जो 1948 तक दिल्ली और पूर्वी पंजाब कमान उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस के पुनर्निर्देशित जनरल ऑफिसर कमांडिंग GOC के रूप में सेवारत रहे। उन्हें 16 जनवरी 1948 को लेफ्टिनेंट जनरल के रूप में पदोन्नत किया गया और GOC in chief पूर्वी कमान नियुक्त किया गया। सेना में वरिष्ठतम सेवा सेवारत अधिकारी के रूप में जनरल राजेंद्र सिंह जी को जनरल बाद में Field Marshal K.M. Cariappa की सेवानिवृत्ति के बाद 14 जनवरी उन्नीस सौ तिरपन को भारतीय सेना में कमांडर इन चीफ के पद पर नियुक्त किया गया। राजेंद्र सिंह जी ने इसी दिन जनरल का पद प्राप्त किया। एक अप्रैल 1955 से भारत के राष्ट्रपति को संवैधानिक रूप से भारतीय सशस्त्र बलों का कमांडर इन चीफ नामित किया गया था। राजेंद्र सिंह जी तब भारतीय सेना के पहले प्रमुख बने जिन्हें सेना अध्यक्ष या COS नियुक्त किया गया। उन्होंने 14 मई 1955 को सेवा से निवृत्त होने तक उस कार्यालय को संभाला और उनके बाद जनरल एस एम श्री नागेश के द्वारा कार्यालय को संभाला। General Maharaj Shri Rajendrasinhji का 1 जनवरी उन्नीस सौ चौंसठ को पैंसठ वर्ष की आयु में निधन हो गया।
general Maharaj Rajendrasinhji द्वारा प्राप्त किए गए सम्मान और पुरस्कार। विशिष्ट सेवा आदेश 1941, द्वितीय विश्व युद्ध में सम्मानित होने वाले पहले भारतीय। भारतीय सामान्य सेवा पदक उन्नीस सौ उनचालीस से 45 स्टार, अफ्रीका स्टार और बर्मा स्टार मेडल। युद्ध पदक उन्नीस सौ उनचालीस से 1945, एम आई डी 1941 के लिए ओक का पत्ता, रक्षा पदक 1945, भारतीय स्वतंत्रता पदक 1947, King George V silver jubilee medal 1935, King George six राज्याभिषेक पदक 1937, महारानी एलिजाबेथ द्वितीय राज्याभिषेक पदक 1953, मेरीजन की विरासत 1948, एक अधिकारी की डिग्री 1948। Rajendrasinhji के कुछ फोटोग्राफ्स। आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए और आशा करता हूँ कि ऐसे ही आप लगातार वीडियो देखते रहेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चैनल को लाइक शेयर कीजिए। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आप आगे किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं। धन्यवाद।